आज मैं बनाऊंगी आप लोगों के लिए ये सूजी के लड्डू, जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, लेकिन इसके कुछ ट्रिक्स और टिप्स होते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको बस मेरा इस वीडियो पूरा देखना होगा, क्योंकि अगर आपने एक भी ट्रिक या टिप्स आपने फॉलो नहीं किया तो आपके लड्डू टूटने लगेंगे और या फिर ऐसे चरमरे से हो जाएंगे, यानी कि बिल्कुल पिघल से जाएंगे। तो इनको बनाने के लिए हमने ले लिया है ये सामग्री। तो इन सामग्रियों में आप इन सब की क्वांटिटी बढ़ा घटा सकते हैं, बट याद याद रखिएगा कि आपको अगर सूजी के लड्डू, अगर आपको 250 ग्राम सूजी के लड्डू बनाने हैं तो उसके लिए आपको 100 ग्राम सूजी लेनी है, कुछ ड्राई फ्रूट लेने हैं, इलायची पाउडर ले लिया, थोड़ा सा दूध ले लिया है, देसी घी चाहिए और पिसी हुई चीनी चाहिए। ठीक है, बस इतने ही Ingredients में आपका आसानी से ये लड्डू बनकर रेडी हो जाता है। लेकिन उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ट्रिक के ट्रिक फॉलो करना पड़ता है। वो अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो आपका लड्डू नहीं बनेगा, हलवा बन जाएगा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो हमने रख दिया है कढ़ाई, कढ़ाई में हम डाल दे रहे हैं देसी घी। आप देसी घी की बजाय कोई और घी प्रयोग में ला सकते हैं, परंतु देसी घी से अगर इस लड्डुओं को बनाएंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और ये बहुत ही आसान तरीका है सूजी के लड्डू बनाने का, बस आपको ट्रिक आपको देखना है। तो आपको क्या करना है, जितना भी आप सूजी ये भुनिए उसको कम आंच पे भुनिए, क्योंकि अगर आप तेज़ आंच कर देंगे तो ये ऊपर से लाल हो जाएगा और अंदर से ये नहीं पकेगा। ठीक है, इसीलिए जो भूनने का ट्रिक है इसको पूरा आपको फॉलो करना है। तो हम इसको सारा का सारा कम आंच पे भून रहे हैं। तो ये हमारा लगभग देखिए भुन गया है, हमको यही कलर चाहिए। अब इसमें हम जो ड्राई फ्रूट्स हमने रखा था और इलायची पाउडर, वो हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं। आप ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी बढ़ा घटा सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें हम बहुत ही थोड़ा सा जो दस रुपये वाला मिल्क पाउडर आता है ना, उसका आधा पार्ट हमने इसमें डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे डालें, नहीं मत डालें। कुछ लोग खोआ भी डाल देते हैं, पर खोआ वगैरह डालने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये जो लड्डू होता है। एक बार आप बना कर देखिएगा, बहुत इजी होता है, बहुत कम से कम Ingredients बन के रेडी हो जाता है। तो हमने फुल क्रीम, फुल जो आ, मलाई वाला दूध होता है ना, वो हमने ले लिया। इसको बहुत थोड़ा थोड़ा करके डालना है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी अगर इसको ज़्यादा, यही सबसे अच्छा ट्रिक है इसका कि अगर आप इसको ज़रा सा भी ज़्यादा डाल देंगी तो आपका क्या हो जाएगा, यानी देंगे या देंगी जो भी है, तो आपका ये हलवा बन जाएगा, लड्डू नहीं बनेगा, ध्यान रखिएगा। तो ये हल्का सा, बस खाली हल्का सा भरभरा हो, बस खाली उतना ही आपको इसमें दूध को ऐड करना है। और कोशिश करिएगा कि जब दूध ऐड करें तो ऊपर से मलाई इसमें ज़्यादा आ जाए। अगर आपके पास फ्रेश मलाई है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए हम, ये देखिए हमारा ये जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। अब इसमें दूध की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ दो चम्मच हमने दूध ऐड किया, बाकी इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी अपने स्वादानुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब आप चीनी ऐड करें तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें।
इस चीज़ का आप ध्यान रखें, जब भी आप चीनी इसमें ऐड करें तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दें, क्योंकि कढ़ाई ऑलरेडी गर्म है, उसमें ही आपकी चीनी अच्छे से इसमें मिल जाएगी। चीनी की क्वांटिटी आप बढ़ा घटा सकते हैं। ये पिसी हुई चीनी है, ध्यान रखिएगा, खड़ी चीनी मत डालिएगा, नहीं तो खड़ी चीनी आपकी गलेगी नहीं, ठीक है। तो ये गरम-गरम में ही इसको हल्का गुनगुना रहता है तभी इसको बनाया जाता है। तो हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये हल्का गुनगुना हो गया है क्योंकि हमने गैस का फ्लेम ऑफ करके ही चीनी मिलाना स्टार्ट किया था। तो चीनी चूँकि ठंडी थी और सूजी जो था हमारा गर्म था, तो इसलिए बिल्कुल नॉर्मल हो गया। हम हाथ से इसको आसानी से छू सकते हैं। और अगर आप ठंडे में इसको बनाएंगे तो क्या होगा, ये जो चीनी, ये जो सूजी है, ये पूरा मतलब जो दूध पानी होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसके चलते बिल्कुल टाइट हो जाती है और ये बनती नहीं है, यानी इसके लड्डू नहीं बनते हैं। तो हल्का ही गुनगुना रहे तभी आप इसके लड्डू बनाएं। ये है इसका दूसरा ट्रिक। आप इस ट्रिक को अगर नहीं फॉलो करेंगे तो आपके लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। तो लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इसके लड्डू बनकर रेडी हुए थे। मैंने सोचा पता नहीं है कैसे बनेंगे। मैंने, मैंने इसको कहीं देखा था, इसको, ये इस वायरल recipe को मैंने सोचा एक बार ट्राई करूँ, पता नहीं कैसे लगेंगे, पर बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी हुए। सीरियसली बता रहे हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही कम से कम Ingredients में ये बनकर रेडी हो गया है हमारा लड्डू। अब इसके ऊपर हम कुछ सजा दे रहे हैं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि सजी हुई चीज़ें सबको अच्छी लगती है। तो इसके ऊपर हमने ये थोड़े से बादाम के टुकड़े काट के रख दिए हैं सजाने के लिए, ताकि आप लोगों को देखने में सुंदर लगे। और आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और हाँ, ये बेल आइकन होता है उसे ज़रूर दबाएं, क्योंकि अगर आप लोग ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, तो इतनी अच्छी जो recipe है वो हमारी वायरल नहीं होगी। और अगर आप लोगों को ये recipe वायरल करनी है, अपने रिश्तेदारों को खिलानी है, तो आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.